Hello guys, my name is pawan nagar। तो हमारी बात चल रही थी Rectus Sheath के ऊपर, ओके। तो हमने लास्ट वाली वीडियो को फिनिश किया था, पूरे के पूरे Rectus Sheath का थ्योरेटिकल पोर्शन से ये पूरा चार्ट बनाया था हमने थ्योरेटिकल पोर्शन वाला। एंड लास्ट में बोला था कि हम रेक्टस Rectus Sheath के दो डायग्राम ड्रॉ करेंगे, एक सैजिटल सेक्शन वाला, एक ट्रांसवर्स सेक्शन वाला। एंड इन्हीं दोनों डायग्राम्स के साथ हमारा पूरा का पूरा Rectus Sheath वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। एंड फिर हमने बोला था कि जब हमारा पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा तो हमारा जो ये वाला चार्ट है, जो हमारा सेल्फ चार्ट है, tcml का ऑफिशियल चार्ट है, इसको हम पब्लिक कर देंगे, ओके। तो इस वीडियो के बाद आपको ये चार्ट हमारे सारे के सारे सोशल मीडिया, मतलब TCML Facebook page, Instagram, जो भी tcml का इंस्टाग्राम है, tcml का ट्विटर एंड tcml का टेलीग्राम, आपको चारों जगह पर ये वाला हमारा सेल्फ नोट्स वाला पेज, वन पेज मिल जाएगा, जिसमें हमने पूरी की पूरी Rectus Sheath को कवर कर रखा है, ओके। और हाँ, एक बात और, हम डायग्राम की बात करने से पहले, हाँ तो देखिए, जो डायग्राम्स हैं हमारे Rectus Sheath के, उनको स्टार्ट करने से पहले हम आपसे एक बात करना चाहते हैं, वो है हमारे TCML join button के बारे में। तो देखिए, हमने TCML join button के बारे में एक बताया था कि जो भी हमारे TCML channel को ज्वाइन करता है तो उसके लिए हमने बताए थे कुछ पर्क्स कि ज्वाइन करने के बाद जो बंदे ज्वाइन करेंगे उनको tcml क्या क्या प्रोवाइड करेगा। तो हमने वहाँ लिख रखा था आपको कि हम आप हमसे कॉल कर सकते हैं और जो भी आपको रिप्लाई टाइम टू टाइम मिलेगा आपके उसका मैसेज इसका, ओके। एंड हमने एक उसमें पर्क्स बताया था, पर्क्स मतलब कि TCML channel उनके लिए क्या करेगा जिन्होंने हमारे TCML membership को ज्वाइन किया है। तो एक पर्क्स था कि हम उनका नाम वीडियो में अनाउंस करेंगे। तो देखिए, अभी प्रेजेंट टाइम हमारे टोटल पाँच बंदों ने हमारी TCML channel membership को ज्वाइन किया है और उन पांच स्टूडेंट्स के नाम हैं। सबसे पहले है रियाल अग्रवाल, आपको साइड में दिख रहा होगा स्क्रीनशॉट पूरा का पूरा। सेकंड है हमारे पास शुभांगी देशमुख, थर्ड है हमारे पास सुपर्णा कुशवाहा एंड फोर्थ है हमारे पास निर्जारा त्रिभुवन एंड फिफ्थ है हमारे पास अनिरुद्ध तिवारी, ओके। तो इन फाइव स्टूडेंट्स ने TCML channel membership को ज्वाइन किया है। एंड एक बात और, शायद मेरे हिसाब से इन पांचों में से शायद मेरे हिसाब से एक या दो बंदे ने, स्टूडेंट्स ने ही मुझसे कांटेक्ट किया है व्हाट्सएप पर। तो देखिए, मैं एक बार फिर से अनाउंस करता हूँ कि जो ये पांचों बंदे हैं, आपने अगर TCML membership join की है तो ऑफकोर्स आपके लिए tcml भी कुछ स्पेशल करेगा। तो वही इन पांचों बंदों से एक बार रिक्वेस्ट है कि आप हमसे, मतलब tcml से एक बार व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कीजिए। और व्हाट्सएप लिंक कहाँ मिलेगा आपको, हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में, ओके। एंड फिर सारी बात हम व्हाट्सएप पर कर लेंगे। और हाँ, एक बात और, क्योंकि मेरे पास इससे रिलेटेड, मतलब इससे रिलेटेड भी बहुत सारे कमेंट्स आए थे, तो यार बहुत ज़्यादा मैंने रिप्लाई दे दिया, तो मैंने सोचा कि वीडियो में बता दूँ। देखिए, आप tcml का जो ज्वाइन बटन है, मतलब यूट्यूब पर कोई भी कोई भी चैनल हो उसका जो ज्वाइन बटन है, अगर आप उसके थ्रू उस बंदे को डोनेशन देते हो या फिर उसको पे करते हो, तो जितना आप पे करोगे ना उतना उस बंदे को नहीं मिलता है। मतलब हमारा ज्वाइन बटन का चार्ज कितना है, वन नाइन्टी नाइन।
पर स्टूडेंट। ओके, तो देखिए हमें पूरे 199 नहीं मिलते हैं, ओनली इसका 70% हमें मिलता है और 30% यूट्यूब रख लेता है, क्योंकि यार ऑफ कोर्स वो आपको फैसिलिटी दे रहा है तो वो भी कुछ चार्ज करेगा, तो मतलब हमें 70% ही मिलता है। तो अगर आप ज्वाइन बटन के थ्रू डोनेशन देने में इंटरेस्टेड हो तो उससे दे सकते हो, या फिर आप अगर गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम के थ्रू देने में इंटरेस्टेड हो तो आप इनसे भी दे सकते हो, क्योंकि बस इनसे बेनिफिट ये होगा कि हमें आप जितना दोगे उतना पूरा मिलेगा बिना किसी कट के। लेकिन ज्वाइन बटन के थ्रू ओनली हमें 70% मिलेगा। तो अगर आप गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम से इंटरेस्टेड हो डोनेशन में tcml के लिए, तो आपको मुझसे कॉन्टैक्ट करना होगा कहाँ पर, tcml मतलब व्हाट्सअप पर। एंड व्हाट्सअप लिंक मैंने कहाँ दे रखा है, हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में। और हाँ, अब हम बात करते हैं हमारे Rectus Sheath के डायग्राम की। Rectus Sheath के डायग्राम के ऊपर तो देखिए वही दो डायग्राम ड्रॉ करेंगे, एक सजाइटल सेक्शन, सजाइटल सेक्शन यानी कि देखिए हमने बोला था ना कि आपके पास क्या है, ये दो, आपके पास ये राइट साइड वाली रेक्टस एब्डोमिनिस है, ये लेफ्ट साइड वाली रेक्टस एब्डोमिनिस है। बीच में क्या होगा, लीनिया एल्बा, साइडों में क्या मिलेगा, लीनिया सेमी ल्यूनेरिस। ओके, ये हो गया। तो एक बार हम क्या करेंगे, रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को सजाइटली काटेंगे, मतलब एंटीरियर टू पोस्टीरियर जाता हुआ एक प्लेन से काटेंगे। ओके, एंड दूसरे डायग्राम में क्या करेंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन से काटेंगे, मतलब वही एंटीरियर टू पोस्टीरियर जाता हुआ एक सेक्शन काटेंगे। ओके, ये हो गया। तो दो डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं सजाइटल सेक्शन वाले डायग्राम पर। तो सजाइटल सेक्शन में देखिए वही हमने काटा, ऐसे ऐसे काटा तो हमें लंबी लंबी पूरी मसल दिखेगी। तो चलो देखते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ ड्रॉ कर रहा हूँ रेक्टस एब्डोमिनिस मसल। तो ये हो गई हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल। ओके, ये है सजाइटल सेक्शन। ओके, एंड ये क्या होगा, दिस इज एंटीरियर, ये क्या होगा, दिस इज पोस्टीरियर। ओके, तो ये एंटीरियर, ये पोस्टीरियर, यहाँ पे क्या होगा, this is superior and inferior, और हम इसे साइड से देख रहे हैं। ओके, ये हो गया। एंड वही Rectus Sheath है, ये पूरी की पूरी क्या है, this is rectus abdominis muscle. तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ आर ए, आर ए मतलब this is rectus abdominis muscle. Okay, ये हो गया। अब इसके बाद देखिए इसके आगे की साइड क्या होती है, इसके आगे की साइड होगी हमारे पास एंटीरियर वाल। और देखिए एंटीरियर वाल में क्या लिखा था, anterior wall of rectus sheath, इसमें लिखा था कि पूरी की पूरी एंटीरियर वाल पूरी की पूरी कंप्लीट कवर करती है मसल को। तो देखिए ये पूरी मसल है, तो एंटीरियर वाल पूरी की पूरी मसल को आगे से कवर करती है। देखिए पूरी मसल कवर है। एंड देखिए पोस्टीरियर वाल में क्या लिखा था, इनकम्प्लीट, पूरी की मतलब posterior wall of rectus sheath हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को पूरा कवर नहीं करती है, ओनली बीच वाले पार्ट को ही कवर करती है, ऊपर और नीचे कोस्टल मार्जिन के ऊपर एंड आर्कुएट लाइन के नीचे कवर नहीं करती है, मतलब बीच में ही कवर करती है। तो देखिए ये मैं लिख रहा हूँ बीच में, देखिए मैंने जो पोस्टीरियर वाल है Rectus Sheath की वो बीच में ही बनाई है। हरी वाली क्या है, this is anterior and posterior wall of rectus sheath. तो this is anterior wall of rectus sheath हाँ तो देखिए भाई डायग्राम ज़्यादा दम वाली बात नहीं है। तो ये क्या है, this is the anterior wall of rectus sheath and ये क्या होगी, ऑफ कोर्स ये होगी हमारे पास posterior wall of rectus sheath. Okay, तो ये हो गई हमारे पास पोस्टीरियर वाल, ये हो गया। उसके बाद देखिए हमने आपको देखिए पोस्टीरियर वाल अब ऊपर से भी डेफिशिएंट है, नीचे से भी डेफिशिएंट है, तो दो पॉइंट यहाँ के उठाएंगे कि ऊपर की साइड जो कंपोजिशन वेरिएबल है ऊपर की साइड डेफिशिएंट है पोस्टीरियर वाल, यस देखिए ना गायब है ऊपर की साइड, मतलब ये क्या है, दिस इज कोस्टल मार्जिन, ये क्या है, दिस इज आर्कुएट लाइन, मतलब कोस्टल मार्जिन के ऊपर एंड आर्कुएट लाइन के नीचे हमारी पोस्टीरियर वाल गायब है। देखिए ना यार, कोस्टल मार्जिन के ऊपर एंड आर्कुएट लाइन के नीचे हमारी posterior wall of rectus sheath गायब है, लेकिन एंटीरियर वाल पूरी की पूरी कवर है। तभी तो देखिए तीनों जगह पर हमने तीनों के तीनों एंटीरियर एब्डोमिनल वाल की फ्लैट मसल्स लिख रखी है, उनके एपोन्यूरोसिस लिख रखे हैं, क्योंकि एंटीरियर वाल हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को आगे से पूरा का पूरा कवर करती है। देखिए कंप्लीट लिख रखा है। अब देखिए आते हैं ऊपर वाले पॉइंट पर कि अब वो कोस्टल मार्जिन हाँ मानता हूँ डेफिशिएंट है, लेकिन rectus abdominis muscle direct contact में होगी पाँच छः सात कोस्टल कार्टिलेज के हैं। तो कुछ ना बना दो, क्या बनाना है, पाँच छः सात कोस्टल कार्टिलेज, तो पाँच छः सात costal cartilage, five six and seven costal cartilage, मतलब कोस्टल मार्जिन के ऊपर हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल डायरेक्ट पाँच से सात रिब्स की कोस्टल कार्टिलेज के पाँच से सात रिब्स की कोस्टल कार्टिलेज के कांटेक्ट में होती है। तो देखिए वही direct contact rectus muscle, rectus abdominis muscle direct contact with five six seven costal cartilage. Okay, ये हो गया। एंड नीचे की साइड देखिए, नीचे की साइड डेफिशिएंट है, यस गायब है, लेकिन नीचे की साइड हमारी rectus muscle direct contact with fascia transversalis. Okay, तो आपको पता भी होगा external oblique, internal oblique, transverse abdominis, उसके बाद क्या होता है fascia transversalis, then extra peritoneal tissue, then parietal peritoneum. ये क्या बताया मैंने, एंटीरियर एब्डोमिनल वाल को आगे से, बाहर से अंदर की तरफ, सबसे बाहर मिलेगा आपको एक्सटर्नल ओब्लिक मतलब स्किन, स्किन के बाद क्या मिलेगा एक्सटर्नल ओब्लिक मसल, फिर इंटरनल ओब्लिक मसल, फिर ट्रांसवर्स एब्डोमिनिस मसल, उसके बाद क्या मिलेगा आपको ट्रा-, फेशिया ट्रांसवर्सैलिस, फिर एक्स्ट्रा पेरिटोनियल फैट, फिर पराइटल पेरिटोनियम। देखिए सीक्वेंस है बाहर से अंदर तक का, लेयर्स का सीक्वेंस है ये एंटीरियर एब्डोमिनल वाल में है। तो वहीं पोस्टीरियर वाल हो गई। उसके बाद हमने बोला नीचे वाला part this is direct contact with fascia transversalis. तो अब हमें यहाँ पे क्या ड्रॉ करना पड़ेगा, फेशिया ट्रांसवर्सैलिस। तो चलो इसी से ही मैं ड्रॉ कर रहा हूँ फेशिया ट्रांसवर्सैलिस, क्योंकि यार देखिए रेड को मैं अभी आर्टरी दिखाऊंगा यहाँ पर। तो हमारे पास यहाँ पर होगा ये दिस इज फेशिया ट्रांसवर्सैलिस। तो ये ब्लैक ब्लैक क्या है, this is fascia transversalis, transversalis.
ओके, तो देखिए दिखा दिया ना, पोस्टीरियर वाल ऊपर की साइड डेफिशिएंट है and rectus abdominis muscle direct contact with पाँच से सात कोस्टल कार्टिलेज, इस बीच में below costal margin and above arcuate line, internal oblique aponeurosis की posterior lamina and transverse transversus abdominis aponeurosis से बनी होती है। तो देखिए इसके लिए हम क्या ड्रॉ करेंगे, sagittal section, sorry transverse section. ये क्या है, सजाइटल सेक्शन। इससे सजाइटल सेक्शन, सॉरी ये सजाइटल सेक्शन है और ये वाली line internal oblique aponeurosis, transverse abdominis aponeurosis और ये सारा का सारा ये तीनों पॉइंट किससे क्लियर होंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन से। अभी मैं सजाइटल सेक्शन वाले की बात कर रहा हूँ। एंड नीचे की साइड भी पोस्टीरियर वाल डेफिशिएंट है एंड हमारी देखिए rectus abdominis muscle direct contact में किसके हैं, देखिए ना यहाँ पर कुछ नहीं है, तो rectus abdominis muscle direct contact में है फेशिया ट्रांसवर्सलिस के। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए आपको पता होगा यहीं पर क्या होता है, डायफ्राम। तो मैं यहाँ पर डायफ्राम वाला ड्रॉ कर रहा हूँ, तो दिस इज डायफ्राम। यहाँ पर होगा हमारे पास डायफ्राम, क्योंकि हमने बोला ना डायफ्राम तीन जगह से अटैच होता है, आगे की साइड जिफोइड प्रोसेस से, फिर हमारे कोस्टल मार्जिन से एंड पीछे की साइड किससे, वर्टिब्रास से। ओके, तो तीन जगह से हमारा डायफ्राम अटैच होता है। तो वहीं हमने यहाँ पर क्या लिखा था कि जो सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी होती है वो एंट्री करती है शीट के अंदर, कहाँ से, between costal and xiphoid origin of diaphragm. Okay, तो देखिए ये क्या है, between xiphoid and costal origin. तो ऑफ कोर्स कहाँ से एंटर करेगी, ऑफ कोर्स हमारी सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी यहाँ से एंटर करती है शीथ के अंदर और सप्लाई करती है किसको, हमारे रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को। देखिए पूरी की पूरी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल है ये। एंड देखिए inferior epigastric artery pass in front of, inferior epigastric artery pass in front of arcuate line, arcuate line के जस्ट आगे से इंटर करती है हमारी Rectus Sheath के अंदर एंड सप्लाई करती है रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को। तो देखिए हमने क्या बोला, पोस्टीरियर वाल का जो लोअर बॉर्डर होता है उसे ही क्या बोलते हैं, आर्कुएट लाइन। देखिए यहाँ बोला था lower limit of posterior wall of rectus abdominis, इसे ही क्या बोलते हैं, इसे ही बोलते हैं आर्कुएट लाइन, डगलस लाइन या लीनिया सेमी सर्कुलरिस। देखिए तीन चीज़ें हैं, linea alba, linea linea semilunaris, semilunaris, एक क्या है लीनिया सेमी सर्कुलरिस, कंफ्यूजन मत होना। तो lower limit of posterior wall of rectus abdominis इसे ही क्या बोलते हैं, आर्कुएट लाइन। तो देखिए पोस्टीरियर वाल की लोअर लिमिट इसे ही क्या बोलेंगे, आर्कुएट लाइन। एंड इस आर्कुएट लाइन के जस्ट आगे से ही हमारी इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी इंटर करती है Rectus Sheath के अंदर, तो यहीं से ही हमारी इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी इंटर करेगी। ओके, तो ये हो गया। तो ऑफ कोर्स ये वाली कौन सी होगी, this is superior epigastric artery, this is superior epigastric artery. And ये कौन सी होगी, ये होगी हमारे पास इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी।
इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, ये हो गया। ओके, उसके बाद हमने पूरा इसको देख ही लिया एंटीरियर वाल। हाँ, उसके बाद देखिए हमने यहाँ पे एक लाइन लिखी थी एंटीरियर वाल पर कि एंटीरियर वाल हमारी मसल से एकदम टाइटली फिर्मली मजबूती से अटैच होती है, किसके through, tendinous intersection of rectus muscle के थ्रू। मतलब एंटीरियर वाल जो रेक्टस मसल के टेंडिनस इंटरसेक्शन होते हैं उनसे अटैच होती है। तो अब हमें यहाँ पर टेंडिनस इंटरसेक्शन बनाने पड़ेंगे। ओके, चलिए बनाते हैं। तो देखिए मैं टेंडिनस इंटरसेक्शन को बना रहा हूँ रेड पेन से। देखिए यहाँ पर कलर नहीं है इसलिए मैं रेड का यूज कर रहा हूँ। ओके, कन्फ्यूजन मत होना, बस समझाने के लिए है ये। ओके, आपको इसे बनाने ग्रीन से ही पड़ेंगे। तो यहाँ पर ये क्या है, दीज आर टेंडनिस इंटरसेक्शन। तो ये है रेक्टस एब्डोमिनिस मसल के टेंडनिस इंटरसेक्शंस। और देखिए ये आगे की साइड कहाँ पर है, रेक्टस एब्डोमिनिस मसल में आगे की साइड धसे हुए हैं, जिससे हमारे एप्स बन गए। देखिए ना, सिक्स एप, सिक्स पैक एप्स होते हैं ना, one pack, two pack, three pack, four pack, मतलब पहले सिक्स पैक एक बनते हैं। अगर बंदा कुछ ज़्यादा एक्सरसाइज करता है तो एट पैक तक बन जाते हैं। ओके, तो देखिए one pack, two pack, three pack, starting में तीन पैक बनते हैं। ओके, तो इन टेंडनिस इंटरसेक्शन के कारण हमारे रेक्टस एब्डोमिनिस मसल में पैक्स बनते हैं। और इन्हीं tendinous intersection of rectus abdominis muscle, इन्हीं टेंडनिस इंटरसेक्शन से, इन्हीं टेंडनिस इंटरसेक्शन से हमारी anterior wall of rectus sheath कब अटैच होती है। देखिए अटैच भी है, लाल वाला हरे वाले से अटैच है ना, मतलब टेंडनिस इंटरसेक्शन से एंटीरियर वाल अटैच है, तो वही लिख रखा है firmly adhered with tendinous intersection of rectus sheath. और देखिए पोस्टीरियर वाल, क्या पीछे की वाल, पीछे वाली wall, posterior wall of rectus sheath क्या हमारे रेक्टस एब्डोमिनिस मसल से अटैच है? नहीं। तो देखिए वही लिख रखा है यहाँ, देखिए फ्री फ्रॉम मसल। ओके, तो देखिए free from muscles, posterior wall muscle से कोई रिलेशन नहीं है। और वही बोला पोस्टीरियर वाल की जो लोअर लिमिट होती है उसे क्या बोलते हैं, आर्क्यूएट लाइन। तो ये lower limit of posterior wall है, इसे क्या बोलेंगे, arcuate line, A R C U A T E, arcuate line. And ये क्या बताया हमने, दिस इज डायफ्राम. ये क्या है, दिस इज डायफ्राम. ओके, हमने बोला ना कि costal and xiphoid origin of diaphragm से ही हमारी इन दोनों के बीच का जो इन, इन दोनों के बीच से ही हमारी इन सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी शीथ के अंदर इंटर करती है, इंटर इनटू शीथ। तो आर्क्यूएट लाइन, ओके, ये हो गया। एंड ये क्या थे रेड रेड वाले, these are tendinous intersection of rectus abdominis. तो ये है हमारे टेंडिनियस इंटरसेक्शन, टेंडी ओके, तो ये हो गया। अब तो देखिए मेरे हिसाब से अब ज़्यादा मतलब डायग्राम में ज़्यादा दम वाली बात नहीं है, क्योंकि यार पूरा थ्योरी से हमने डायग्राम बना दिया एंड फिर वही डायग्राम से भी आप थ्योरी लिख सकते हैं। ओके, तो ये लिखा, ये लिख दिया और ये समझा दिया। तो ये क्या है, this is the sagittal section. ये है हमारा सजाइटल सेक्शन वाला diagram, S E S A G I T A L, sagittal section of rectus abdominis muscle. And हमने बोला अब हम ड्रॉ करेंगे दूसरा डायग्राम जो कि होगा हमारे पास transverse section of rectus abdominis muscle. मतलब अब हम उसे ऐसे काटेंगे, इसे हम ऐसे काटेंगे, ऐसे काटेंगे। तो वही देखिए अब ऐसे काटेंगे तो हमें तीन जगह से काटना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि देखिए ना, अब वो कोस्टल मार्जिन ओनली एक ही मसल का एपोन्यूरोसिस से बनी हुई है, between costal margin and arcuate line दो मसल्स के एपोन्यूरोसिस से बनी हुई है, एंड बिलो आर्कुएट लाइन तीन मसल्स के एपोन्यूरोसिस से बनी हुई है। तो ऑफ कोर्स अगर मैं आ, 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 अगर मैं कोस्टल मार्जिन के ऊपर से काटूंगा तो ऑफ कोर्स मुझे एक ही मसल का दिखेगा। अगर मैं दोनों के बीच में से काटूंगा, आर्कुएट लाइन और इंटरकोस्टल मार्जिन के बीच में से काटूंगा तो मैं दो मसल्स दिखेगी, एंड नीचे से काटूंगा, आर्कुएट लाइन के नीचे से काटूंगा तो तीन मसल्स दिखेगी। मतलब अगर मैं तीन जगह से टी एस काटूंगा, ट्रांसवर्स सेक्शन काटूंगा रेक्टस एब्डोमिनिस का, तो हमें तीन अलग अलग डायग्राम्स दिखेंगे। तो ऑफ कोर्स मुझे इसको तीन डायग्राम से समझाना पड़ेगा। मैं इसके लिए एक कॉमन डायग्राम नहीं बना सकता। किसके लिए? Transverse section of transverse section of rectus abdominis muscle के लिए। और यहाँ पर भी देख लीजिए आप इसे, अगर मैं इसको कोस्टल मार्जिन के ऊपर से काटता हूँ तो आपको पोस्टीरियर वाल दिखेगी नहीं, क्योंकि होती नहीं है। अगर मैं दोनों के बीच में से काटता हूँ, मतलब below costal below costal margin and above arcuate line, तो हमें पोस्टीरियर वाल दिखेगी। लेकिन अगर मैं बिलो आर्कुएट लाइन से काटता हूँ तो हमें पोस्टीरियर वाल दिखेगी ही नहीं। I hope आप मेरी बात समझ गए होंगे कि मैं क्या बताना चाहता हूँ। तो मैं ट्रांसवर्स सेक्शन के एक, एक ट्रांसवर्स सेक्शन का एक कॉमन डायग्राम नहीं बना सकता, मतलब यूँ कि मैं रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को एक कॉमन जगह से काट कर उसका डायग्राम शो नहीं कर सकता, क्योंकि इसकी जो जो इसकी जो स्ट्रक्चर है वह वेरी कर रही है। यहाँ पर कुछ और है, यहाँ पर कुछ और है, यहाँ पर कुछ और है। तो हमने टोटल तीन ट्रांसवर्स सेक्शन लेंगे। तीन ट्रांसवर्स सेक्शन कैसे लेंगे? अबव वही इस इसी बेसिस पे, above above costal margin, between costal margin and arcuate line and below arcuate line, इन तीन जगह से हम ट्रांसवर्स सेक्शन लेंगे और फिर उनका कंपैरेटिव स्टडी करेंगे। देखिए ये लिखा क्यों है, पहले हम जब भी कोई साइंटिस्ट ने ये लिखा होगा तो डायरेक्ट लिखा तो नहीं होगा, पहले उसने हमारी बॉडी पर अप्लाई किया होगा, काटा होगा, देखा होगा, फिर देखने के बाद फिर लिखा होगा। लेकिन अपन उल्टा कर रहे हैं, अपन ने पहले लिख दिया, अब हम देख रहे हैं। ओके, क्योंकि अपने पास डेड बॉडी नहीं है ना, तो हम भी वैसे ही फॉलो करते, पहले काटते देखते उसके बाद लिखते। लेकिन हमारे पास अभी पढ़ना है तो ऑफकोर्स हम पहले लिखेंगे फिर देखेंगे।
आप ऐसे तो करते हो, पहले पढ़ के जाते हो, फिर उसके बाद डेड बॉडी पर देखते हो अपने एनाटॉमी लैब में। ओके, ये हो गया। तो तीन जगह से काटना है, above above costal margin, between costal margin and arcuate line and below arcuate line. तो वहीं ट्रांसवर्स सेक्शन काटना है, तो ऐसा कुछ दिखेगा। तो ये क्या है, दिस इज राइट साइड की रेक्टस एब्डोमिनिस, आर ए मतलब rectus abdominis, and this is left side की रेक्टस एब्डोमिनिस। वैसे ही एक रेक्टस एब्डोमिनिस तीन जगह से काटना है, तो ये एक जगह से काट लिया, अब रेक्टस एब्डोमिनिस दो होती है ना, ये दूसरी जगह से काट लिया, एंड ये हमने तीसरी जगह से काट दिया। आर ए मतलब रेक्टस एब्डोमिनिस, ये हो गया। एंड जब हम अबोव कोस्टल मार्जिन काटेंगे तो ऑफकोर्स हमारी स्टर्नम कटेगी, स्टर्नम का क्या कटेगा, जिफोइड प्रोसेस। तो यहाँ पर ये क्या है, this is the xiphoid process of sternum. Okay, and देखिए एंटीरियर वाल, ये क्या था, this is above costal margin. Anterior wall of rectus sheath, अगर हम इसे अबोव कोस्टल मार्जिन से देखें तो ओनली एक्सटर्नल ओब्लिक मसल का एपोन्यूरोसिस मिलेगा। तो कोई ना वही ड्रॉ करते हैं। आगे की साइड देखिए ना, ये एंटीरियर वाल होगी, ये पोस्टीरियर वाल होगी। देखिए तीन डायग्राम है ये, ये first transverse section above costal margin, this is our first transverse section. तो इसमें एंटीरियर वाल किसकी बनी होती है, only external oblique aponeurosis muscle की। ओके, ये हो गया anterior wall above costal margin only, anterior wall above costal margin only external oblique aponeurosis की बनी होती हैं। एंड पोस्टीरियर वाल किसकी बनी होती है, पोस्टीरियर वाल नहीं होती हैं, and rectus muscle direct contact with पाँच से सात कोस्टल कार्टिलेज। तो मुझे यहाँ पर फर्स्ट वाले में अबोव कोस्टल मार्जिन में पीछे की साइड क्या करना पड़ेगा, पीछे की साइड तो कोई पोस्टीरियर वाल होगी नहीं, लेकिन हमारी rectus abdominis muscle direct contact में होती है पाँच छः सात वर्टिब्रा के। तो मुझे यहाँ क्या ड्रॉ करना पड़ेगा, पाँच छः सात वर्टिब्रा। तो मैं यहाँ ड्रॉ कर रहा हूँ five six seventh vertebra, sorry अरे वर्टिब्रा नहीं यार, ribs, sorry costal cartilage, five six seventh costal cartilage. तो देखिए ये फर्स्ट वाला ये क्या है, अबोव कोस्टल मार्जिन से ट्रांसवर्स सेक्शन, अबोव कोस्टल मार्जिन से। तो अबोव कोस्टल मार्जिन से ट्रांसवर्स सेक्शन है। तो ऑफ कोर्स देखिए मैं ओनली आपको लेफ्ट साइड से बता रहा हूँ, लेफ्ट साइड की एक्सप्लेन कर रहा हूँ, डिट्टू ऐसा राइट साइड भी होगा, लेफ्ट साइड की रेक्टस एब्डोमिनिस की बता रहा हूँ, डिट्टू ऐसा राइट साइड भी होगा। ओके, कॉमन सेंस रखना। ओके, ये हो गया। तो ये क्या है, दिस इज एंटीरियर, ये क्या होगा, दिस इज पोस्टीरियर। किसके लिए, इसके लिए, अबोव कोस्टल मार्जिन के लिए। एंड ऑफ कोर्स ये क्या होगा, लेटरल, और ये क्या होगा, लेटरल। कॉमन सी बात है ना यार। ये क्या है, दिस इज, ये है हमारे पास जिफोइड प्रोसेस। तो ये है दिस इज जिफोइड प्रोसेस, ओके, ये हो गया। तो this is first diagram for above costal margin. अगर हम अबोव कोस्टल मार्जिन दोनों साइड के रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को काटे तो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को काटे तो जो rectus sheath, okay, rectus abdominis को काटे तो जो रेक्टस एब्डोमिनिस को कवर करने वाली Rectus Sheath है उसकी एंटीरियर वाल बनी होती है एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस से, एंड पीछे की साइड हमारी posterior wall of rectus abdominis पीछे मतलब anterior wall of rectus sheath बनी होती है ओनली एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस से, and posterior wall of rectus sheath absent होती है, मतलब कि हमारी rectus abdominis muscle this is direct contact पाँच से सात। यही लिख रहा हूँ मैं, ये वाली एक तो मैंने ये ई ए ओ ये वाली लाइन बोली और एक ये deficient rectus muscle direct contact with पाँच से सात कोस्टल कार्टिलेज, ये हो गया। ओके, इस मसल का नाम क्या है? This is external oblique muscle. देखिए वही है, सबसे आगे क्या होती है स्किन, फिर स्किन के बाद क्या होगी सुपरफिशियल फेशिया, फिर external oblique, internal oblique, transverse abdominis and फिर उसके बाद क्या होता है, अभी सारी बात करेंगे, नो प्रॉब्लम, बताते हैं, पूरे पूरा डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। फर्स्ट डायग्राम हो गया, अब आते हैं सेकंड डायग्राम। अब हमने हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को कहाँ से काटा, अब हमने हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को काटा बिटवीन, मतलब कोस्टल मार्जिन के नीचे and rectus sheath costal margin के नीचे एंड आर्कुएट लाइन के ऊपर, उन दोनों के बीच वाली जगह से काटा। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ बिटवीन, बिटवीन मतलब समझ जाना कि कोस्टल मार्जिन के नीचे, देखिए सीक्वेंस है ये, सबसे ऊपर ये है, सबसे बीच में ये है, नीचे ये है, अप टू डाउन, ऊपर से लेकर नीचे तक, ओके, ये हो गया। तो वहीं अगर हमने दोनों के बीच में से काटा तो देखिए इसका भी सेकंड पॉइंट देखते हैं कंपोजिशन का। तो anterior wall of rectus sheath बनी होती है external oblique aponeurosis and internal oblique aponeurosis के एंटीरियर लेमिना से, एंड पोस्टीरियर वाल का, पोस्टीरियर वाल का भी कंपोजिशन का सेकंड पॉइंट बनी होती है इंटरनल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस के posterior lamina and transversus, transversus abdominis aponeurosis से, क्योंकि aponeurotic sheath this is a, ये क्या होती है, ये एक एपोन्यूरोसिस से बनी हुई शीट होती है जो कि डिराइव्ड होती है flat muscles of anterior abdominal wall. And flat muscles क्या होती है, E O, external oblique, internal oblique and transversus abdominis muscle. तो इसका भी सेकंड पॉइंट और इसका भी सेकंड पॉइंट को हम यहाँ ड्रॉ करते हैं। तो वहीं एंटीरियर वाल बनी होती है एक्सटर्नल ओब्लिक मसल्स के एपोन्यूरोसिस से, तो this is external oblique muscle and transversus abdominis muscle के, सॉरी इंटरनल ओब्लिक मसल के एंटीरियर लेमिना से। एंड पोस्टीरियर वाल किसकी बनी होती है, internal oblique, internal oblique aponeurosis के posterior lamina and transversus abdominis aponeurosis से। तो यही इंटरनल ओब्लिक है, इसका ये हो गया posterior lamina and transversus abdominis muscle, transversus abdominis aponeurosis.
तो ये हो गया। ओके, तो ये क्या है सबसे पहले, this is external oblique muscle. उसके बाद सेकंड नंबर वाली क्या है, this is internal oblique muscle. And third वाली क्या होगी, this is transversus abdominis muscle. देखिए एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस है ये, ये एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस है, ये इंटरनल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस है। तो ये इंटरनल ओब्लिक का ये क्या हुआ, दिस इज एंटीरियर लेमिना, ये क्या हुआ, this is posterior lamina and this is transversus abdominis aponeurosis. ये हो गया। तो हमने क्लियर भी कर दिया। देखिए एंटीरियर वाल का second point external oblique aponeurosis, देखिए external oblique aponeurosis and internal oblique aponeurosis के anterior lamina, internal oblique aponeurosis के आगे वाले लेमिना से देखिए ना, इंटरनल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस दो लेमिना में डिवाइड हो गया, एक रेक्टस एब्डोमिनिस के आगे वाला एंड एक पीछे वाला। तो एंटीरियर लेमिना बनाएगा anterior wall and internal oblique का पोस्टीरियर लेमिना बनाएगा posterior wall of rectus sheath. And second क्या होगा, this is transversus abdominis aponeurosis. तो this is the second point, मतलब हमने ये कहाँ से काटा, बिटवीन मतलब below costal margin and above arcuate line से। ये सेकंड डायग्राम हो गया। और इसी की भी वही एनाटॉमिकल पोजीशन होगी। ये क्या होगा, दिस इज एंटीरियर, ये क्या होगा पोस्टीरियर, और ये क्या होंगे, दीज आर लेटरल। कॉमन सी बात है, तीन जगह से हम ट्रांसवर्स सेक्शन ले रहे हैं, सबसे ऊपर ये, सबसे नीचे ये। अब इसमें थर्ड ट्रांस थर्ड वाला ट्रांसवर्स सेक्शन कहाँ से लेंगे, below arcuate line, B E L O W, and below arcuate line लिया मतलब अब हमें एंटीरियर वाल का थर्ड पॉइंट देखना है। तो आगे की साइड क्या मिलेगा, external oblique aponeurosis and internal oblique aponeurosis and transversus abdominis aponeurosis, और लास्ट वाले दोनों फ्यूज होते हैं। एंड पोस्टीरियर वाल का भी कंपोजिशन का third point deficient and rectus muscle direct contact with fascia transversalis. तो अब आते हैं इधर, ये देखिए थर्ड वाले पॉइंट पर, तो वही आगे की साइड आपको तीनों मिलेंगे, anterior wall of rectus sheath में तीनों मिलेंगे। कहाँ पर, below costal mark, below arcuate line. तो चलिए तीनों ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले ये हो गई हमारी transversus abdominis aponeurosis, then internal oblique aponeurosis, और ये दोनों फ्यूज होते हैं। एंड सबसे बाहर क्या मिलेगी, एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस, जो कि फ्यूज नहीं होता है। ओके, ये हो गया। एंड पीछे की साइड क्या मिलेगा आपको, फेशिया ट्रांसवर्सैलिस। तो हमने यहाँ पर फेशिया ट्रांसवर्सैलिस ब्लैक से बनाया था, तो कोई ना, हम यहाँ भी ब्लैक से ही ड्रॉ कर देते हैं। ये क्या है, फेशिया ट्रांसवर्सैलिस। ओके, तो इनको ड्रॉ करते हैं पहले, external oblique, internal oblique aponeurosis and transversus abdominis aponeurosis. And ये काला वाला क्या है, दिस इज फेशिया ट्रांसवर्सैलिस।
तो मैंने फेशिया टी आर लिखा है, टी आर मतलब ट्रांसवर्सैलिस। ओके, तो ये ब्लैक वाला है फेशिया ट्रांसवर्सैलिस, ये हो गया। तो आते हैं हमारे कंपोजिशन के, देखिए एंटीरियर वाल की कंपोजिशन के थर्ड पॉइंट पर ये बनी होती है एक्सटर्नल ऑब्लिक एपोन्यूरोसिस। देखिए external oblique aponeurosis and internal oblique aponeurosis, देखिए internal oblique aponeurosis and transversus abdominis aponeurosis and transversus abdominis aponeurosis. देखिए ना ये तीनों रेक्टस एब्डोमिनिस के आगे हैं। एंड लास्ट में क्या लिखा था कि internal oblique and transversus abdominis दोनों के एपोन्यूरोसिस फ्यूज होते हैं। तो देखिए internal oblique and transversus abdominis muscle के दोनों के हमने एपोन्यूरोसिस यहाँ पर फ्यूज करा दी है, देखिए फ्यूज हो गए हैं। एंड रेक्टस एब्डोमिनिस मसल की posterior wall below arcuate line किसकी बनी होती है, तो देखिए वही पोस्टीरियर वाल में कंपोजिशन का थर्ड पॉइंट क्या होगा, डेफिशिएंट। देखिए कोई पोस्टीरियर वाल नहीं है Rectus Sheath की। And rectus muscle direct contact with fascia transversalis. देखिए दिस इज आर ए मतलब rectus abdominis muscle direct contact में है किसके, फेशिया ट्रांसवर्सैलिस के, ये हो गया। एंड देखिए वही फेशिया ट्रांसवर्सैलिस होगा एंड फेशिया ट्रांसवर्सैलिस के जस्ट नीचे क्या मिलेगा आपको, यहाँ पर आपको मिलता है एक्स्ट्रा पेरिटोनियल, क्या मिलता है एक्स्ट्रा पेरिटोनियल फैट। एंड फिर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पेरिटोनियल फैट के बाद आपको क्या मिलता है यहाँ पर, ये थर्ड वाला क्या है, this is parietal peritoneum. Okay, ये हो गया। तो this is extra peritoneal fat, extra peritoneal fat. And लाल वाला क्या है, this is parietal peritoneum, P A R I मतलब पराइटल पेरिटोनियम। ओके ओके, तो ये हो गया। ये क्या है, दिस इज ट्रांसवर्स सेक्शन। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ दिस इज ट्रांसवर्स सेक्शन यानी कि टी एस। तो this is transverse section of rectus abdominis. तो हमने देखिए दोनों डायग्राम की बात कर ली, एक हो गया सैजिटल सेक्शन, एक हो गया ट्रांसवर्स सेक्शन। देखिए तीन डायग्राम अलग अलग है, इनको एक साथ मत पढ़ना। और देखिए तीन डायग्राम अलग अलग है, एक साथ मत पढ़ना। ओके, ये हो गया। मतलब सबसे जो फर्स्ट वाला है सबसे ऊपर होगा, ऐसे सबसे ऊपर होगा, सेकंड वाला ऐसे नीचे होगा एंड थर्ड वाला फिर उसके नीचे होगा। मतलब फर्स्ट वाला सबसे ऊपर होगा, देन सेकंड वाला उसके नीचे होगा एंड देन थर्ड वाला नीचे होगा। ऐसे है ये, ऐसे है ये, एक के ऊपर एक डायग्राम है ये। ये सबसे नीचे रखना है, इसके ऊपर ये रखना है और इसके ऊपर सबसे ऊपर सबसे ऊपर एक नंबर वाला रखना है। और वही आगे की साइड सबसे क्या मिलेगी, स्किन, मतलब स्किन, फिर एक्सटर्नल ऑब्लिक एंड फिर रेक्टस एब्डोमिनिस एंड फिर पाँच से सात कोस्टल कार्टिलेज। यहाँ पर भी क्या मिलेगी, skin, rectus external oblique, internal oblique की एंटीरियर लेमिना, फिर रेक्टस एब्डोमिनिस, इंटरनल ऑब्लिक की posterior lamina and transversus abdominis. और पीछे की साइड क्या मिलेगा, वही fascia transversalis, extra peritoneal fat. Okay, मतलब मेरे साथ आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या बताना चाहता हूँ कि ये तीन डायग्राम है अलग अलग लेवल पर। ओके, सबसे ऊपर फर्स्ट वाला है, देन सबसे ऊपर फर्स्ट वाला है, देन बीच दोनों के बीच वाला है एंड देन फिर आर्कुएट एंड देन फिर आर्कुएट लाइन के नीचे वाला है।
ये हो गया। एंड आई होप अब आपको सारे के सारे जो भी हमारा चार्ट होगा वो एंड ये डायग्राम होंगे सारे क्लियर भी हो गए होंगे, जो भी हमने यहाँ पर थ्योरी बताई थी। ओके, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। एंड देखिए आपको इन दोनों को अलग अलग नहीं करना है, मतलब जो दोनों डायग्राम है उसको भी यहीं पर एडजस्ट कर देना। मैंने ये इतना बड़ा डायग्राम बनाया है समझाने के लिए, लेकिन आपको अपने ऑफिशियल अपने खुद के नोट्स में इतना बड़ा डायग्राम नहीं बनाना है, बस इतना सा डायग्राम बनाना है, इतना सा छोटा सा, ताकि आप बस समझ सको। क्योंकि यार वही अगर आपके पास एक पेज होगा पूरे Rectus Sheath का, इसी का नहीं अदर टॉपिक्स का भी अगर एक पेज होगा तो आपको रिवीजन करने में कॉन्फिडेंस आएगा, आप कम टाइम में रिवीजन कर सकोगे। ओके, तो वही इन दोनों डायग्राम को इतना बड़ा बड़ा मत बनाना, बिल्कुल छोटे छोटे में एक ही पेज में कवर कर देना, ताकि एक ही पेज के अंदर आपके Rectus Sheath की थ्योरी और एक ही पेज के अंदर आपके Rectus Sheath का पूरा का पूरा डायग्राम आ जाए। एंड then फिर आप एग्जाम टाइम पर इसे पाँच से दस मिनट के अंदर रिवीजन कर सको। एंड देखिए वही यार जो मैं ये हमारे चार्ट बनते हैं, ये ये ऐसी बात तो है नहीं कि एक दिन में बन जाते होंगे, तो यार बहुत दम लगता है। ओके, तो मुझे इस दम का रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, मतलब जो मैं दम लगाता हूँ आपके लिए वन चार्ट वाली रिस्पॉन्स कैसे यार, वही शेयर कीजिए ताकि हमें अच्छे व्यूज़ मिले, अच्छे कमेंट्स मिले, अच्छे लाइक्स मिले, तो मुझे भी इंटरेस्ट आए कि हाँ यार बंदे इंटरेस्टेड हैं। ओके, एंड वही एक बात और, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे हर जगह शेयर करना अपने बैचमेट्स, फ्रेंड, क्लासमेट्स को। बाय।